नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका mission UPSC में। फैक्ट फॉर प्रीलिम्स में आज हम 14 जून के इंपॉर्टेंट न्यूज़ को डिस्कस करेंगे जो प्रीलिम्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट होगी और डिफरेंट एग्जाम्स के हिसाब से भी। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। फर्स्ट न्यूज़ जो है वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो डायरेक्टर जनरल हैं टेड्रोस एडनोम गैब्रियस, इन्होंने एक एडवाइजरी जारी करी है कि डिफरेंट जो गवर्नमेंट्स हैं वो भी कोविड नाइनटीन की वैक्सीन में अपना शेयरिंग करें, वरना क्या होगा, जो यूनाइटेड स्टेट है वो ही होर्डिंग करके बैठ जाएगा, अ, कोविड नाइनटीन की वैक्सीन की, और जो पुअरर कंट्री हैं उनको अच्छे से एक्सेस नहीं हो पाएगा। तो उन्होंने एक एडवाइजरी जारी करी है इससे रिलेटेड। तो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने इस बात को कहा है दोस्तों। अब कोविड नाइनटीन की जो वैक्सीन है ये एक हाइपोथेटिकली सोचा जा रहा है कि हम वैक्सीन तैयार कर रहे हैं और इस पे काम चले जा रहा है, ठीक है। बहुत सारे एफर्ट्स ल-, लगाए गए यूरोपियन कंट्रीज के द्वारा, इवन that India ने भी बहुत सारे एफर्ट्स लगाए और अमेरिका तो इस पे एफर्ट्स लगा ही रहा है दोस्तों। लेकिन जो प्रीवियस वैक्सीन बनी उसमें हम फेल है। पहली स्टेज के जो क्लिनिकल स्टेज थी उसी पर फेलियर हो जाता था और लाइसेंसिंग के लिए जाने में, लाइसेंसिंग के लिए वो चीज़ आगे की तरफ नहीं बढ़ती थी। ये एक्सपेक्ट करा जा रहा है कि 2021 से पहले हम वैक्सीन को तैयार कर लेंगे। Coalition for epidemic preparedness innovation जो इस पूरी वैक्सीन को तैयार कर रही है और यूएस टू बिलियन डॉलर्स पूरा इसमें फंड गया है, जिससे जल्दी से जल्दी, अ, रैपिड इन्वेस्टमेंट हो सके और ये वैक्सीन तैयार हो सके। क्योंकि दोस्तों आपको पता है कि कोरोना की वजह से, कोविड नाइनटीन की वजह से बहुत सारी इंडस्ट्रीज फेल हो गई, बहुत से लोगों की जॉब चली गई, तो ये पूरा एक पेंडेमिक बनता जा रहा है और इसका सिर्फ इलाज एक ही है, वो है वैक्सीन। जब तक वैक्सीन नहीं बनेगी तब तक ये कंडीशन रहेगी दोस्तों, ठीक है। तो प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूशन जो है जो कोविड नाइनटीन की वैक्सीन बनाने में काम कर रहे हैं, एक तो सीईपी जो अभी हमने डिस्कस करा, coalition for epidemic preparedness innovation, Gavi, uh, Gavi इस पे काम कर रहा है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का गेट्स फाउंडेशन काम कर रहा है और बहुत सारे इंटरनेशनल ग्रुप्स भी काम कर रहे हैं, जैसे centre for artistic activism, universities allied for essential medicine. तो बहुत से रिसर्चर इस पे काम कर रहे हैं, लेकिन उस चीज तक अभी हम लोग नहीं पहुंचे हैं जो पूरा लास्ट स्टेज होता है वैक्सीन का। तो, अ, सीईपी ने गाइडलाइंस भी पब्लिश करी थी और ये गाइडलाइंस बहुत अच्छी हैं। इसमें कहा था इन्होंने कि कम से कम प्राइस रखा जाना चाहिए वैक्सीन का, क्योंकि एट the last patient को ही तो लेनी है ना, तो पेशेंट तक वो चीज कब पहुंचेगी जब वो कम पैसे में होगी, वरना जो पुअरर कंट्रीज हैं और जो पुअर लोग हैं वो अपना इलाज नहीं करा पाएंगे। तो इन्होंने ये बात कही थी। इन्होंने एक चीज और कही थी कि सारी इंफॉर्मेशन जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, फॉर एग्जाम्पल दोस्तों जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, मान लीजिए एबीसी एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है, वो इसके लिए वैक्सीन तैयार करती है, लेकिन वो डिस्क्लोज नहीं करती इंफॉर्मेशन। तो इन्होंने इस बात को कहा था कि जो कंपनी इसमें काम कर रही है वो पूरी अपनी इंफॉर्मेशन शेयर करें। अगर बाई चांस वो कंपनी डिसकंटिन्यूएशन हो गई, मतलब फेल हो गई, तो हम इस वैक्सीन को बना सकें, ठीक है। थर्ड चीज इन्होंने बोली थी कि पॉसिबल हो सके तो जल्दी से इस पे इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट का प्रॉमिस करा जाए वैक्सीन के लिए। मतलब कंपनी काम तो कर रही है लेकिन अभी उनके लिए गारंटी नहीं है कि इस पे हमें आईपीआर मिलेगा नहीं मिलेगा, इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट। तो इन्होंने कहा है कि उनको प्रॉमिस करा जाए कि आप काम करिए, आपको इस पे आईपीआर मिलेगा अगर आप इसमें सक्सेसफुल होते हैं तो। फोर्थ पॉइंट इन्होंने कहा कि डाटा ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए, जिसमें डिफरेंट जो लोग जुड़े हुए हैं और जो पार्टनर्स हैं, अपने डीलर्स हैं, उन चीज उनको लोगों को पता होना चाहिए कि ये वैक्सीन कैसे तैयार हुई, क्योंकि ये छोटी मोटी बीमारी नहीं है, इससे पूरा देश त्रस्त है, ठीक है। तो हमें इस चीज की पूरी नॉलेज होनी चाहिए कि ये चीज कैसे तैयार हुई। तो सेकेंड न्यूज क्या है दोस्तों, mutation of COVID nineteen no effect on vaccine. इसमें कहा है सौम्य स्वामीनाथन, डॉक्टर सौम्य स्वामीनाथन, ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के चीफ साइंटिस्ट हैं। इन्होंने कहा है जो कोरोना का जो म्यूटेशन है वो वैक्सीन को, वैक्सीन उस पर काम नहीं कर सकती, वो वैक्सीन की ताकत को कम कर देगा, ठीक है। लेकिन अभी तक कोरोना वायरस के अंदर म्यूटेशन देखने को नहीं मिला है किसी भी रीजन में, like spike protein receptor binding domain में। अगर होता है तो ये वैक्सीन की जो एफिशिएंसी है, उसकी जो पावर है, उसको कम करने में सक्षम है, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट न्यूज किससे रिलेटेड है? सेंट्रल रेलवे ने लॉन्च कराया robotic captain Arjun. Central railway, railway protection force RPF Pune ने। इसका एम क्या है दोस्तों? इसका एम ये है, पहले मैं आपको एक बार पिच, पिक, पिक्चर दिखा देता हूं ये। तो इसका एम क्या है दोस्तों? इसका एम ये है कि जो पैसेंजर है उसकी स्क्रीनिंग हो सके। और ये बहुत अच्छी चीज है कि हमने एक मैन पावर का यूज कम कर दिया, एक इंसान की एनर्जी उस जगह कम लगेगी और वो हम कहीं और इन्वेस्ट कर सकते हैं। और ये वॉच रखेगा एंटी सोशल एलिमेंट्स में। और ये किसके दिमाग की उपज है? आलोक बोरा, जो डीआईजी है आरपीएफ के, सेंट्रल रेलवे के दोस्तों। इसका बेनिफिट क्या होगा? और ये स्टेशन एक्सेस कंट्रोल में इफेक्टिवनेस की तरह इफेक्टिवनेस होगा कि स्टेशन पे जो गतिविधियां हो रही हैं उसको भी देखेगा ये, और स्टेशन की सिक्योरिटी के लिए भी काम करेगा। और अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा आ जाता है उसकी रेफरेंस रेंज से, क्योंकि वो तो एक मशीन है, उसके अंदर तो एक चीज फीड होगी दोस्तों। जैसे फॉर एग्जांपल उसके यहाँ तो एक चीज फीड होगी कि मान लीजिए 98 से ऊपर किसी का है तो आप अलार्मिंग कर देना, तो वो अलार्म साउंड प्रोडक्ट, अ, ऑटोमेटिकली बजा देगा। ठीक है, अब इसके फीचर्स क्या है, इसमें, अ, इक्विप्ड विद मो-, अ, मोशन सेंसर लगे हुए हैं, पीटीजेड कैमरा लगा है। पीटीजेड का मतलब है पैनल टिल्ट जूम कैमरा। ठीक है, टिल्ट भी हो जाएगा और जूमिंग भी हो जाएगी। वन डोम कैमरा लगा है, आर्टिफिशियल एल्गोरिदम लगा है। आर्टिफिशियल एल्गोरिदम मतलब वो खुद ही सेंसर अपने आप से काम करेगा, अपने आप से कम बढ़ती पे वो चीज काम करेगी। इनपुट सायरन लगा हुआ है, इनबिल्ट सायरन है उसके अंदर कि अगर गतिविधि गलत पाई गई तो वो सायरन प्रोड्यूस कर देगा, जैसे फायर सायरन होता है, आप लोगों ने देखा होगा। मोशन एक्टिविटी स्पॉटलाइट लगी हुई है कि किस प्रकार से पूरे स्टेशन में मोशन हो रहा है, एक्टिविटीज हो रही हैं। एक पूरा नेटवर्क लगा है कि हर चीज को वो रिकॉर्ड कर सके। सेंसर बेस्ड सैनिटाइजर भी लगा हुआ है इसके अंदर। और सबसे अच्छी चीज मुझे इसकी लगी, ये लोकल लैंग्वेज में बात करता है कि अगर कोई बाहर का भी आ जाए, मतलब अगर कोई उस एरिया का है, उसे कोई और लैंग्वेज नहीं आती तो वो उस लैंग्वेज में बात करेगा। ये सबसे इनोवेटिव चीज है इसकी। अच्छा बैटरी बैकअप है और ये प्रोटेक्ट करेगा पैसेंजर को कि स्क्रीनिंग भी करेगा और दूसरी जो सुविधाएं होती हैं स्टेशन पे उसकी भी देखभाल करेगा दोस्तों। तो इसका पिक्चर मैंने आपको दिखाया ये, ठीक है। नेक्स्ट न्यूज है आरोग्य पथ से। सेंट्रल, अ, साइंटिफिक इंडस्ट्रियल रिसर्च ने national health care supply chain portal, मतलब क्या है दोस्तों, मैं आपको इसको शॉर्ट में समझाता हूं कि जो दिक्कत आ रही है हेल्थ केयर सप्लाई में वो आरोग्य पथ के द्वारा क्लियर होगी। मतलब एक विजन तैयार करे जा रहा है कि कैसे हम इस चीज की डिलीवरी कर सकते हैं उस तरफ जहां इसकी दिक्कत आ रही है। इससे कस्टमर के जो इशू हैं वो अच्छे से सेटल हो पाएंगे और लिमिटेड सप्लायर पे डिपेंडेंसी कम होगी, टाइम कंज्यूमिंग कम होगी। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों, मान लीजिए उत्तर प्रदेश के किसी जिले में किसी चीज की कमी हो रही है और कहीं पर एक्सेसिवनेस है तो यहां पर ट्रांसफर कर दिया जाएगा, किसी एक के ऊपर डिपेंडेंसी नहीं रहेगी उस रीजन की, ठीक है। और जो अवेयरनेस है, जो लैक ऑफ अवेयरनेस है हमारी प्रोडक्ट लॉन्चेस के ऊपर, वो भी हमारी कम हो जाएगी। आरोग्य पथ पर पूरी इस चीज की जानकारी दी जाएगी और पूरा एक सिस्टम तैयार करा जाएगा। इसमें मैन्युफैक्चरर्स और सप्लायर्स को मदद होगी कि वाइड नेटवर्क मिल जाएगा उनको। मान लीजिए जैसे मैंने आपको बताया कि यूपी में किसी रीजन में या कहीं पर भी किसी चीज की दिक्कत हो गई, कमी हो गई, तो सप्लायर जो होगा एकदम से वॉच कर लेगा उस चीज को कि इस एरिया में यह दिक्कत है तो हम बात करते हैं और अपनी चीज को सप्लाई करते हैं। तो इससे एक कनेक्टिविटी भी बढ़ेगी और कस्टमर की जो नीड्स हैं वो जल्दी से पूरी होंगी और जो रिटेलर होगा, जो डिस्ट्रीब्यूटर होगा, उसको तो मनी पैसा मिलना ही है।
सेकंड चीज क्या होगी, जो मैंने आपको बताया कनेक्टिविटी इंक्रीज होगी और डिमांड जो है पैथोलॉजिकल लेबोरेटरीज की, मेडिकल स्टोर्स की, हॉस्पिटल में जो चीजें चाहिए वो भी कमी आएगी दोस्तों। ठीक है, अपॉर्चुनिटीज बढ़ेंगी, बिजनेस एक्सपेंशन जैसा कि मैंने आपको बताया। और एक चीज और होगी, जो न्यू रिक्वायरमेंट है प्रोडक्ट की वो जल्दी से पूरी हो जाएगी। ठीक है, और कस्टमर की सेटिस्फैक्शन सबसे ज्यादा जरूरी है। अगर आपको मार्केट बनाना है ना, जो आत्मनिर्भर भारत बनाना है हमको, उसमें कस्टमर की सेटिस्फैक्शन जरूरी है, उसका भरोसा होना चाहिए भारत की चीजों पर, तब मार्केट की चेन पूरी बनेगी और हमारा सप्लाई चेन भी बहुत मजबूत होगा दोस्तों। अवेयरनेस बढ़ेगी, जो डिमांड है न्यू टेक्नोलॉजी की, और जो वेस्टेज है रिसोर्सेज की वो कम होगी। क्यों, कैसे कम होगी? मान लीजिए आपने किसी चीज का स्टॉक ला के रख लिया लेकिन उसकी सप्लाई नहीं है अब मार्केट में, तो ये स्टॉक तो वेस्ट हो गया ना। अब आप लिमिटेड चीज लाएंगे क्योंकि आपको पता है कि यहां एक बंदा बैठा है जो आपको एकदम से सप्लाई कर देगा और कस्टमर की नीड को पूरा कर देगा, तो जो वेस्टेज है वो कम से कम होगी। सर्वोदय इंफोटेक भी डेवलप होगा दोस्तों। तो ये पूरा सिस्टम तैयार होगा। ठीक है, कस्टमर की चीजों का ये पूरा एक सिस्टम तैयार होगा जिससे किसी भी चीज की दिक्कत ना हो। अब सीएसआईआर जो है उसके बारे में बात करते हैं थोड़ी सी। वो council of scientific and industrial research, ये रिसर्च एंड डेवलपमेंट बेस पे काम करते हैं और radio and space physics, oceanography, geo geophysics, chemicals, drugs, genomics, इन सब चीजों में ये रिसर्च करते रहते हैं, क्योंकि वही देश आगे जाएगा अब जिसका रिसर्च स्ट्रक्चर बहुत मजबूत है, जिसकी टेक्नोलॉजिकल स्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत मजबूत है, और जहां पर इनोवेशन है उस चीज का अब हम आगे की तरफ ले जा सकते हैं दूसरी कंट्रीज में उसका एक्सपोर्ट करने के लिए। एप्पल क्यों बिकता है इतना, आईफोन क्यों बिकता है इतना? उसके अंदर इनोवेशन है, नई नई चीजें लाता है वो, इस वजह से उसकी डिमांड इतनी हाई है दोस्तों। और नेक्स्ट है इसमें कि टेक्नोलॉजिकल इन्वेंशन होते हैं, सोसाइटिकल एफर्ट लाइक एनवायरनमेंट में हमें किस प्रकार से काम करना चाहिए, हेल्थ सिस्टम को कैसे मेंटेन करना चाहिए, drinking water, food, housing, energy, इन सब चीजों पे सीएसआईआर अपना काम करता रहे। ठीक है दोस्तों, और ये पायनियर भी है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी मूवमेंट का, मतलब ये डेवलप करते हैं और आईपीआर मिलते भी हैं इनको। सीएसआईआर क्या है, विजन और स्ट्रेटेजी जो है हमारी 2020 2022 के लिए, new CSIR for new India, मतलब एक नया भारत की तरफ हम ये बढ़ रहे हैं और साइंटिफिक और इंडस्ट्रियल रिसर्च को बढ़ावा देना चाहते हैं, क्योंकि मैंने आपको बताया टेक्नोलॉजिकली और रिसर्च जो इस देश मजबूत होगा वो ही आगे की तरफ अब जाएंगे। रैंक क्या है इसकी सारे इंस्टीट्यूशन में, टोटल इंस्टीट्यूशन 4050 851 है, जिसमें इनकी 84 रैंक है, तो काफी अच्छी रैंक में ये आते हैं। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट न्यूज RBI से रिलेटेड है। RBI ने एक पैनल क्रिएट करा है जो प्राइवेट सेक्टर बैंक्स के कोऑपरेटिव स्ट्रक्चर की, ध्यान से सुनिएगा, कोऑपरेटिव स्ट्रक्चर की निगरानी करेगा और रिपोर्ट देगा। ये 5 मेंबर्स का इंटरनल वर्किंग ग्रुप पैनल है जिसके हेड होंगे पीके मोहंती। ठीक है, और ये रिपोर्ट अपनी 30 सितंबर से पहले देंगे। ये रिव्यू करेंगे, फंक्शन क्या होगा इनका, गाइड ओनरशिप कैसी है उस बैंक की, गवर्नेंस कैसी है और कोऑपरेटिव स्ट्रक्चर कैसा है उस बैंक का, क्योंकि एनपीएस की प्रॉब्लम बहुत आ रही है। कुछ दिनों पहले आपने येस बैंक का सुना होगा, तो वहां पर भी कोऑपरेटिव गवर्नेंस में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ मिसमैनेजमेंट था दोस्तों, कि मतलब आप समझ लीजिए कि कहीं ना कहीं मिसमैनेजमेंट हुआ है, तभी इतनी बड़ा स्कैम होते हैं। मिसमैनेजमेंट के बिना कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, तो स्कैम नहीं हो सकते बिना मिसमैनेजमेंट के। सेकंड चीज क्या होगी, ये जो नॉर्म्स होंगे प्रमोटर के शेयर होल्डिंग के, उनको देखेगा और एक टाइम टाइम और एक टाइम टाइम देगा, और अगर वो उस चीज को फुलफिल नहीं कर रहे होंगे तो उनका लाइसेंस भी रद्द हो सकता है। तो ये कुछ रिपोर्ट्स देंगे अपने RBI को सौंपेंगे, क्योंकि Banking स्ट्रक्चर भी मजबूत होना चाहिए, वरना आप पैसा रोटेट कहां से करोगे, है ना, क्योंकि Banking स्ट्रक्चर नहीं होगा तो आप रोटेट ही नहीं कर पाओगे डिफरेंट कंट्रीज में पैसा, और डिफरेंट क्या इंटरनली आप रोटेट नहीं कर पाओगे कंट्री के अंदर। दो चीजें दोस्तों इकोनॉमी को बनाने के लिए बहुत ज्यादा जरूरी हैं, एक बैंक्स और एक शेयर मार्केट। ठीक है, याद रखिएगा इन दोनों चीजों को। तो यही बताया गया है कि मैक्रो इकोनॉमिक्स और फाइनेंशियल मार्केट और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट को हम देखते रहेंगे और उसको आगे की तरफ लेते जाएंगे, तभी हम अच्छी एक, एक जरूरतमंद, मतलब तभी हम अच्छे सोसाइटिकल डेवलपमेंट कर पाएंगे। नेक्स्ट न्यूज क्या है, नितिन गडकरी जी ने कुछ दिनों पहले शायद कहा था, तो इन्होंने इस टाइम अपने आप को कहा है कि मैंने इस चीज को नहीं कहा था, मना कर दिया कि एमएसपी के पैसे हम रिड्यूस करेंगे, लेकिन इस बात को इन्होंने डिनाई कर दिया। Nitin Gadkari ji minister for transport and highways हैं और एमएसएमई के भी हैं। तो एमएसपी क्या होती है दोस्तों? एमएसपी क्या होती है कि to increase farmer income by finding alternative usage of their crops. मान लीजिए सिंपल भाषा में कि पैदावार ज्यादा हो गई तो एक सरकार एमएसपी घोषित करती है और वो उसका लोइंग प्राइस होता है, मतलब अगर उससे कम में कोई लेता है तो आप मत दीजिए, आप सरकार के पास जा सकते हैं दोस्तों।
फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए सरकार ने रा, रा, एक मिनट दोस्तों, सरकार ने राइस की एमएसपी मान के चलिए आपको 30 रुपए घोषित कर दी, लेकिन अगर कोई आपको 29 ले रहा है, 28 ले रहा है, मार्केट में मिल ही नहीं रहा, तो आप गवर्नमेंट के पास जा सकते हैं दोस्तों। इससे क्या होगा, फार्मर की एक बेटर इनकम डिसाइड हो पाएगी और जो स्पिरिट है एमएसएमई का, जो फार्मर का काम करने का, वो बना रहेगा दोस्तों, ठीक है। और हमें एमएसपी इंक्रीज ही करनी पड़ेगी क्योंकि हम फार्मर की जो प्रोडक्टिविटी है वो कम हो रही है और लागत ज़्यादा लग रही है, क्योंकि जो नॉर्म्स हैं और जो एनवायरमेंटल कंडीशन है वो ठीक से नहीं बन पा रही हैं। थर्ड पॉइंट क्या है, और जब फार्मर की अगर हम एमएसपी कम कर देते हैं तो फार्मर उसकी पैदावार कम कर देता है। अगर पैदावार कम कर देगा, प्रोडक्टिविटी नहीं आएगी दोस्तों, तो उस चीज को हमको इंपोर्ट करना पड़ेगा। और जिस देश में कोई चीज नहीं होती है और कहीं से इंपोर्ट करनी होती है तो बाहर वाला जो कस्ट डीलर होता है वो अपने ही रेट पर देगा, तो हमारा इंपोर्ट बिल बढ़ेगा। जैसे फॉर एग्जांपल मैं आपको एक बार अच्छे से समझाता हूं। मान लीजिए आपके पास एक चीज है, ठीक है, वो आप बहुत प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन और पूरी जो सोसाइटी है उसकी हैबिचुअल हो चुकी है, लेकिन आप उस चीज को कम कर दें प्रोड्यूस करना, लेकिन सोसाइटी तो उस चीज को खाएगी क्योंकि वो हैबिचुअल हो चुकी है। जैसे राइस पूरे नॉर्दर्न इंडिया में खाया जाता है तो वो हैबिचुअल हो चुके हैं। अब इनकी चीज, इनकी भरपाई करने के लिए हमको इंपोर्ट करना पड़ेगा और जो इंपोर्टर बैठा है दोस्तों बाहर, वो अपने मन मर्जी के पैसे बोलेगा और उस चीज के दाम भारत में आके बढ़ेंगे। तो इसलिए हमारा इंपोर्ट बिल एक्स्ट्रा चार्ज ना हो। मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है? ये एक मार्केट इन्वेंशन है जिससे जो पैदावार ज्यादा हो तो उस, उस चीज का प्राइस एकदम से ज्यादा नीचे ना करे। ये डिसाइड कौन करता है? Commission for agriculture cost and price. बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, याद रखिएगा। सीएसीपी इसे डिसाइड करती है, लेकिन अनाउंस करी जाती है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा सोइंग सीजन, मतलब बुआई का जो सीजन होता है उससे पहले। इसका एम क्या है कि जो फार्मर का प्रोटेक्ट कर सकें एकदम से, अगर ज्यादा क्रॉप उगाई गई है उसके द्वारा उग जाती है उस सीजन में तो उसका प्राइस ज्यादा नीचे ना गिरे। और to support the farmer from distress sale, मतलब आपने लागत तो लगाई दस हजार की किसी क्रॉप में, लेकिन मार्केट में वो पूरी क्रॉप आठ हजार में बिक रही है, तो ये तो फार्मर तो सुसाइड कर लेगा ना यहाँ पे, क्योंकि उसका तो दो हजार का घाटा हो गया, उसको चाहिए थे पंद्रह हजार रुपए।
तो गवर्नमेंट ऐसा पूरा सुटेबल एक टाइम टेबल बनाती है, एक पूरा स्ट्रक्चर बनाती है जिससे फार्मर को घाटा ना हो ज्यादा। To procure food grains for public distribution. अब एमएसपी हो गया, मार्केट में वो रेट नहीं चल रहा है, तो गवर्नमेंट क्या करेगी, उससे ले लेगी वो चीज और अपने जगह प्रोक्योर कर लेगी, जैसा कि लॉकडाउन में हमको देखने को मिला। इंडिया पे इतना फूड ग्रेन था दोस्तों कि अगर दिसंबर तक लॉकडाउन हो जाता ना तो भी हम खा लेते। ये हमारा स्टोरेज कैपेसिटी है और कुछ अनाज तो हमारा बेकार हो जाता है, हमको इंफ्रास्ट्रक्चर और अच्छे से बनाना है, ठीक है। अब एमएसपी में क्या डिटरमाइन करा जाता है, ये बहुत सारी चीजें हैं और ये क्वेश्चन भी आते हैं दोस्तों कि एमएसपी में क्या-क्या देखा जाता है। एक पूरा स्ट्रक्चर तैयार होता है दोस्तों कि उस चीज का कॉस्ट क्या है, मार्केट में उस चीज की कितनी कॉस्ट है, उस पर कितना इनपुट लगा है, लागत कितनी लगी है, उसका input output price parity, parity मतलब उस चीज का रेशियो कितना है कि अगर लागत इतने की लग रही है तो मार्केट में इतना बिक जाएगा, ये इतने का बिक जाएगा और इतनी क्वांटिटी बिक जाएगा। ये सब चीजों का एक टाइम टेबल, एक पूरा प्रोसीजर बनता है कि उस चीज का ट्रेंड क्या चल रहा है दोस्तों, ट्रेंड क्या चल रहा है उस चीज का, इंटरक्रॉप प्राइस पैरिटी क्या है, कॉस्ट स्ट्रक्चर, मतलब पूरी एक प्रोसीजर बनाया जाता है, उस हिसाब से उस चीज का एमएसपी घोषित करा जाता है दोस्तों, ठीक है। और ये चीज भी याद रखिएगा कि हर एक डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, स्टेट लेवल पे क्या उसका प्राइस है और ये इंटरनेशनल प्राइस सिचुएशन भी देखी जाती है दोस्तों। तो पूरा एक प्रोसीजर तैयार किया जाता है। Jal Jeevan mission to reach corners of Arunachal Pradesh. Jal Jeevan mission को अरुणाचल प्रदेश में भी लागू करा जाएगा। Functional house hold tap connection दिए जाएंगे जिससे एडिक्वेट सेफ पानी, पीने का पानी मिल पाए, रेगुलर बेसिस के जो काम हैं वो हो पाए और रिमोट विलेजेस में ये चीज जाएगी दोस्तों। अब जल जीवन मिशन क्या है? Jal Jeevan mission department of drinking water and sanitation, ministry of Jal Shakti, department drinking water of sanitation and sanitation, ministry कौन सी है? जल शक्ति। इसका विजन क्या है? विजन सिंपल है कि हर एक हाउस होल्ड तक हम एडिक्वेट वाटर सप्लाई पहुंचा पाए, जिससे जो उनके रेगुलर बेसिस के काम हैं और चीजें जो हैं उनकी जो डेली चीजें हैं वो पूरी हो पाए और एक क्वालिटी ऑफ लाइफ जी सकें दोस्तों। स्टैंडर्ड ऑफ जो लिविंग है वो भी इंक्रीज होगा इससे रूरल कम्युनिटीज का। तो डिफरेंट स्टेट्स इसमें काम, सारी स्टेट्स और यूटी एक प्लान तैयार कर रही हैं कि वाटर सप्लाई कैसे कर सकते हैं हम लॉन्ग टर्म में, स्कूल्स में, बिल्डिंग्स में, आंगनवाड़ी सेंटर्स में, हेल्थ केयर में, वेलनेस सेंटर्स में। और ये कहा जा रहा है कि फंक्शनल टैप कनेक्शन जो है, functional house hold tap connection, वो 2024 तक हर एक गांव में, हर एक रूरल एरियाज में मिल जाएगा एडिक्वेट क्वांटिटी में दोस्तों।
ठीक है। और स्टेट और यूटीज जो होंगी वो इसकी ड्रिंकिंग वाटर सिक्योरिटी तैयार करेंगी कि कैसे सिक्योर करा जाए हर एक गांव को पानी से दोस्तों। फोर्थ पॉइंट है दोस्तों, इसमें ये सेम चीजें हैं कि कैसे इंप्लीमेंट करा जाए, मैनेज कैसे करा जाए, क्योंकि दोस्तों जो वाटर है वो सबकी नीड है, इंडस्ट्री की भी नीड है, हॉस्पिटल्स की भी नीड है, स्कूल्स की भी नीड है, हाउस होल्ड्स की भी नीड है। अगर हम 70 साल, इतने साल हो गए हमारे देश को आजाद हुए, अगर हम पानी और बिजली नहीं पहुंचा पाए तो किस चीज का डेवलपमेंट है। तो हमें ये चीजें कंप्लीट करनी होंगी जल्दी से जल्दी, जिससे हमारी जो असेंशियल नीड्स हैं वो तो खत्म हो जाए। ठीक है दोस्तों, तो उस तरफ सरकारें काम कर रही हैं। सेकंड, एक फाइनेंशियल सस्टेनेबिलिटी बनाई जाएगी जिससे हर एक सेक्टर को प्रमोट करा जाए इस चीज को लेके दोस्तों। In making provision and mobilisation of financial assistant, हाँ कि इंप्लीमेंटेशन कर सकें तो उन्हें फाइनेंशियल असिस्टेंट दिया जाएगा स्टेट्स और यूटी को। ऑब्जेक्टिव सेम है कि हर एक हाउस होल्ड तक, अ, फंक्शनल हाउस होल्ड टैप कनेक्शन जाएगा और विलेज जो जहां पे सूखा पड़ा हुआ है उन विलेजेस में, डेजर्ट एरियाज में संसद आदर्श ग्राम योजना, ये आपको पता होगी कि हर एक सांसद एक ग्राम अपनी, अ, अपने कंट्रोल में लेता है कि इस ग्राम की, इस गांव की अब जितनी भी जिम्मेदारी है मैं लूंगा दोस्तों। सो हर एक सांसद इस चीज को करता है। To provide function tap connection, schools, anganwadi, same points हैं दोस्तों कि हम मॉनिटर करें टैप कनेक्शंस को, वाटर ट्रीटमेंट मैनेजमेंट, पब्लिक, इलेक्ट्रिसिटी, ये सब सेम चीजें हैं और नॉर्मल सी चीजें अगर पॉइंट्स में आएंगी तो आप इसको टिक कर देंगे। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट न्यूज कौन सी है अब, ये इसका एक पिक्चर है कि एक मैकेनिज्म तैयार होगा। और दोस्तों मैं इस चीज को एक और वे से बताना चाहता हूं कि जब तक आप गांव के जो मुखिया हैं, जो प्रधान हैं, उनको अथॉरिटीज नहीं देंगे कि हमको इतने टाइम पीरियड के अंदर इस चीज को वितरण करना है, तो उनको समय दे के काम कराया जा सकता है। और जो डिस्ट्रिक्ट लेवल के और जो म्यूनिसिपैलिटी लेवल के और विलेज लेवल के ऑफिसर हैं तो उनको स्ट्रिक्टली गाइड करके हम ये काम को करा सकते हैं दोस्तों। लास्ट न्यूज है दोस्तों, my life my yoga competition. एक, अ, 21 जून योगा डे मनाया जाता है, तो इसमें वीडियो ब्लॉगिंग होगी, कैसे करना है, एक ग्लोबल कंटेस्ट है दोस्तों डिजिटल प्लेटफॉर्म पे। इसमें आपको 3 मिनट के ड्यूरेशन की 3 योगिक पोर्शन में वीडियो डालनी है, क्रिया, आसना, प्राणायाम, बंधा और मुद्रा, अ, पोर्शन में। और शॉर्ट वीडियो के मैसेज भी आप दे सकते हैं कि योगा प्रैक्टिस कैसे हम इन्फ्लुएंस कर सकते हैं लोगों की जिंदगी को, क्योंकि योगा बहुत जरूरी है। और आपने देखा होगा कि बहुत सी चीजें योगा से ठीक हो जाती हैं और पूरा वर्ल्ड इसको एक्सेप्ट करने की तरफ आगे बढ़ रहा है दोस्तों।
आपको वीडियो बनानी होगी और अपलोड करनी होगी फेसबुक, ट्विटर, instagram पे, my government GOV platform, hashtag my life my yoga India के नाम से। ये मिनिस्ट्री ऑफ आयुष ऑर्गेनाइज करा रही है क्योंकि 21 जून को आईवाईसी होता है, मतलब इंटरनेशनल योगा डे। आयुष की फुल फॉर्म है आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथिक। क्या है? आयुर्वेदा, योगा, यूनानी, सिद्धा, होम्योपैथी। ठीक है दोस्तों, तो ये दो लेवल में होगा कि जो थर्ड कैटेगरीज होंगी जो अंडर एज 18 होंगे और एक होगा अबव 18 के ऊपर। ठीक है, योगा प्रोफेशनल भी इसमें पार्टिसिपेट कर, योगा प्रोफेशनल्स होंगे और पार्टिसिपेट मेल और फीमेल सेपरेटली कंटेस्टेंट होगा, मतलब मेल को अलग अलग प्राइस दिए जाएंगे और फीमेल को अलग प्राइस दिए जाएंगे। प्राइस की कितनी, 1 लाख फर्स्ट, 50,000 सेकंड और 25,000 थर्ड, ये इतनी रैंक है। और ग्लोबल लेवल पे कितना है, US $2500 first prize, $1500 second, $1100 third prize. इतना आपको याद करने की जरूरत नहीं है, बस आपको योगा, ये my life my yoga competition क्या आता है ये आपको पता होना चाहिए। प्राइस कभी नहीं पूछे गए दोस्तों, ठीक है। तो अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए हो, इसकी पीडीएफ आपको Telegram चैनल से मिल जाएगी जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। ठीक है दोस्तों, तो मैं इस लेक्चर को यहीं पे कंक्लूड करता हूं। Thank you, thank you everyone.